मौसम विभाग के अनुसार उत्तर प्रदेश में 48 घंटे के भीतर मानसून आ सकता है। भीषण गर्मी के बाद उत्तर प्रदेश में तापमान गिरने का सिलसिला जारी है। मौसम वैज्ञानिकों का मानना है कि मानसून के आगे बढ़ने के लिए परिस्थितियां पूरी तरह अनुकूल हैं। आज से पूर्वी उत्तर प्रदेश में कहीं-कहीं भारी बरसात भी हो सकती है। प्रदेश के कई हिस्सों में कल से रुक-रुक कर बूंदाबांदी होने और हवाओं के चलने से लोगों को गर्मी से राहत मिली है। इससे हीटवेव का कहर भी थम जाएगा। यूपी के जिन जिलों में तेज बारिश हो सकती है उनमें आजमगढ़, मऊ, बलिया, देवरिया, गोरखपुर, संत कबीर नगर, बस्ती, कुशीनगर, महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, गोंडा, बलरामपुर, अंबेडकर नगर और आसपास के इलाके शामिल हैं। इन जिलों में अधिकतम तापमान उनतालीस से 40 डिग्री सेल्सियस के बीच रह सकता है, जबकि न्यूनतम तापमान 28 से 30 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का पूर्वानुमान है। देश के जिन दूसरे राज्यों में कुछ दिनों में बारिश का अनुमान है उनमें गुजरात, मध्य प्रदेश के बाकी हिस्से, राजस्थान के कुछ और हिस्से, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, झारखंड और बिहार के बाकी हिस्से, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, पंजाब के उत्तरी भाग और हरियाणा शामिल है। भारत मौसम विभाग ने कहा है कि अगले पाँच दिनों में कोंकण और गोवा, मध्य महाराष्ट्र, मराठवाड़ा, कर्नाटक, केरल, लक्षद्वीप, गुजरात, मध्य प्रदेश, विदर्भ, छत्तीसगढ़ में कई जगहों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने की संभावना है। अगले पाँच दिनों के दौरान तटीय आंध्र प्रदेश और यनम, रायलसीमा, तेलंगाना, तमिलनाडु, पुडुचेरी और कराईकल में कई जगहों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। हिमाचल प्रदेश के शिमला में फिर बारिश की संभावना है। मौसम विज्ञान केंद्र ने यहां बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया है। इस दौरान सैलानियों को खासतौर पर एहतियात बरतने की अपील की गई है। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला ने राज्य की ऊंचाई वाले इलाकों में बारिश का अलर्ट जारी किया है। प्रदेश के मैदानी इलाकों में विजिबिलिटी भी कम रहने वाली है। राज्य के कई हिस्सों में बारिश की संभावना है। शिमला के अलावा सोलन, सिरमौर, मंडी और कांगड़ा के कुछ हिस्सों में भारी बारिश हो सकती है। अगर आप यहां घूमने जा रहे हैं, पूरी तैयारी और सावधानी से जाएं। मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक हिमाचल प्रदेश में 28 जून के बाद धीरे-धीरे बारिश में बढ़ोतरी होगी। अमेरिकी मौसम एजेंसी NOAA यानी national oceanic and atmospheric administration ने कहा है कि 2024 वैश्विक स्तर पर सबसे गर्म होने की 50% संभावना है। दक्षिण पश्चिम मानसून इस साल 30 मई को दो दिन पहले ही केरल में आ गया था, लेकिन 24 जून तक बारिश 18% कम रही है, जिसके चलते मई तक भारत का 24% हिस्सा सूखे की चपेट में था। इसका असर देश के उत्तर पश्चिमी और मध्य भागों में अधिक तापमान के रूप में देखा जा रहा है। ये दोनों क्षेत्र खरीफ फसलों खासकर धान, तिलहन, दलहन, गन्ना, कपास और मोटे अनाज के लिए जाने जाते हैं। NOAA की शाखा national centre for environmental information यानी कि NCEI ने कहा है कि दक्षिण पश्चिमी एशिया में सूखा की स्थिति विस्तार ले रही है, जो उत्तरी भारत से थाईलैंड तक फैल रहा है और पश्चिमी चीन से मंगोलिया तक जा रहा है। पिछले कई साल से एशिया में असामान्य रूप से गर्म तापमान महसूस किया गया है।
दालों के मामले में आत्मनिर्भरता पाने के लिए केंद्र सरकार अब अरहर, उड़द और मसूर की 100 फीसदी खरीदारी एमएसपी पर कर सकती है। यानी जितना इन दालों का उत्पादन होगा वह एमएसपी पर खरीदा जाएगा। इसको लेकर केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने राज्यों के कृषि मंत्रियों को आश्वस्त किया है। ये पूरी कवायद किसानों को दलहनी फसलों की तरफ मोड़ने के लिए भी है। खबर है कि केंद्र सरकार नाफेड और एनसीसीएफ के जरिए इन दालों की 100 फीसदी खरीदारी करने की योजना बना रही है। इसके लिए ई समृद्धि पोर्टल शुरू किया गया है। पोर्टल पर पंजीकृत किसानों से एमएसपी पर इन दालों की खरीद की जाएगी। सरकार ने महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए उन्हें नमो ड्रोन दीदी स्कीम से जोड़ने की अपील की है। इस स्कीम से महिलाओं को ड्रोन दीदी के रूप में चयन करके उन्हें सशक्त बनाने का प्रयास किया जा रहा है। ड्रोन के इस्तेमाल से महिलाओं को आगे लाने और ग्रामीण महिलाओं को इसके जरिए रोजगार देने के लिए यह योजना शुरू की गई है। इस योजना के तहत चयन होने पर महिलाओं को पंद्रह दिन तक ड्रोन चलाने का प्रशिक्षण दिया जाता है। फिर ड्रोन दीदी के रूप में जो महिला काम करेगी उसे पंद्रह हजार रुपये तक की सैलरी भी दी जाएगी। इस योजना का लाभ लेने के लिए महिलाओं को आधार कार्ड, स्थायी निवास प्रमाण पत्र, PAN card, email ID, phone number, passport size के फोटो और स्वयं सहायता ग्रुप का पहचान पत्र होना जरूरी है। बिहार में मानसून की अच्छी बारिश का इंतजार है। अभी तक जिन किसानों ने धान की नर्सरी नहीं डाली है वे किसान मैट विधि से नर्सरी डाल सकते हैं। इसके अलावा वह सीधी बुआई से कम खर्च से अधिक धान का उत्पादन ले सकते हैं। इस विधि से किसान करीब दो सप्ताह में धान की नर्सरी तैयार कर सकते हैं। इसमें किसान को एक एकड़ में दो से तीन किलो ही बीज की ज़रूरत होती है। साथ ही एकड़ धान की खेती के लिए 100 से 140 वर्ग मीटर ज़मीन में नर्सरी डालने की ज़रूरत होती है। इस विधि से किसान 15 जुलाई तक नर्सरी लगा सकते हैं। अब कपास किसान राहत की सांस ले सकते हैं। उनके सबसे बड़े दुश्मन खतरनाक कीट बॉल वर्म के खिलाफ लड़ाई में एक नया हथियार शामिल हो गया है। यह हथियार एआई संचालित फेरोमोन ट्रैप है। ये मशीन एआई से चलेगी और खेतों में कीटों को पकड़ने में किसानों की मदद करेगी। फेरोमोन ट्रैप मशीन खास तौर पर उन इलाकों के लिए फायदेमंद है जहां पिंक बॉल वर्म का प्रकोप बहुत ज़्यादा है। कम कीट वाले इलाकों में भी बॉल वर्म का जल्दी पता लगाने से प्रकोप को रोका जा सकता है। ऐसे में कपास की खेती करने वाले राज्यों में इस मशीन का उपयोग बड़े तौर पर किया जा सकता है। पशुओं के जानकारों का कहना है कि हर मौसम में पशुओं के चारे के बारे में पूरी सावधानी बरतनी चाहिए। बरसात के दौरान पशुओं को जहां अधिक हरा चारा नहीं खिलाया जाता है, उसी तरह से पशुओं को नया भूसा भी एक साथ बड़ी मात्रा में नहीं दिया जाना चाहिए। एक्सपर्ट के मुताबिक पशुओं का पेट चार हिस्सों में बटा होता है, जो रोमन, रेटिकुलम, ओमैंसम और आबोमेसम नाम से जाने जाते हैं। खास बात यह है कि जुगाली करने वाले पशुओं के चारे का पाचन सूक्ष्म जीवों द्वारा फर्मेंटेड किया जाता है। आहार में एकदम बदलाव करने से सूक्ष्म जीवों का रूमन में संतुलन बिगड़ जाता है और इसके चलते पशुओं में पाचन संबंधी परेशानियां होने लगती हैं। नया भूसा एकदम से पशु आहार में शामिल ना करें। पुराने भूसे को नया भूसा आने तक कुछ मात्रा में बचा कर रखें और उसे नए भूसे के साथ मिलाकर दें। नए भूसे की मात्रा धीरे धीरे सात से दस दिनों में पशुओं की खुराक में बढ़ाते रहें। इससे बीमारी होने का डर कम रहेगा।